हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए YouTube की दो इम्पोर्टेंट टिप्स लेके आए हैं। दोस्तों, अगर आप YouTube चलाते हो तो यह टिप्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए आप वीडियो को स्किप ना करें, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम YouTube को ओपन कर लेते हैं और जस्ट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे सेटिंग। तो दोस्तों सेटिंग को हम ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं जर्नल। तो जर्नल को ओपन कर लेते हैं और जैसे कि आप नीचे आएंगे double tap to seek पर मौके करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच सेकंड, दस सेकंड, पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड, तीस सेकंड और साठ सेकंड। दोस्तों double tap to seek का मतलब होता है जब हम अपनी यूट्यूब पर कोई वीडियो देखते हैं उस समय हम अपनी वीडियो को फॉरवर्ड करने के लिए अपनी स्क्रीन पर डबल टैप करते हैं, जिससे हमारी 10 सेकंड वीडियो आगे फॉरवर्ड होती है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि हमारी वीडियो डबल टैप करने पर 10 सेकंड की अपेक्षा 15 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड या 60 सेकंड आगे फॉरवर्ड हो, इसके लिए हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं 20 सेकंड को सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर 20 सेकंड सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको दूसरी सेटिंग बताऊंगा मैं, वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी के अंदर दो ऑप्शन है, video quality on mobile network और video quality on wifi network. Auto recommended set है। जैसे कि हमारे मोबाइल के अंदर डाटा वन जी बी या टू जी बी डाटा रहता है तो हमारे नेट की स्पीड के हिसाब से हमारी वीडियो की साइज़ यानी कि वीडियो की क्वालिटी को ऑटो रिकमेंडेड की वजह से हमारा नेट जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि हम अपने डाटा को किस प्रकार से सेव कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डाटा सेवर, इसको हम ओके कर देंगे। डाटा सेवर को ओके करने के बाद आपका डाटा सेव मोड में चला जाएगा, यानी कि आपकी वीडियो क्वालिटी को हल्की सी डाउन करके यहाँ आपकी डाटा को सेव करेगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप वन जी बी या फिर टू जी बी डाटा का यूज करके ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देख सकते हैं और अपने नेट को बचा सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी ऑन वाईफाई, तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई से अगर नेटवर्क कनेक्ट होता है तो ऑटो रिकमेंडेड, यानी कि आपकी नेट की स्पीड के हिसाब से आपकी वीडियो क्वालिटी सेव हो जाएगी। तो यहाँ से भी अगर आप डाटा सेव करना चाहते हो या हाई पिक्चर क्वालिटी, यानी कि आप पिक्चर की क्वालिटी को ज़्यादा से ज़्यादा हाई करना चाहते हो तो इस पर सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं वाईफाई को भी डाटा सेव पे ओके कर देता हूँ। तो दोस्तों चलिए हम बैक करते हैं और मैं अपने चैनल MBTECH को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे कि मैंने अपने चैनल MBTECH को ओपन कर लिया और एक वीडियो को ऑन कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे कि आपने देखा मैंने वीडियो को ऑन कर लिया। अब मैं स्क्रीन पर डबल टैप करके देखता हूं कि हमारी वीडियो कितनी सेकंड आगे फॉरवर्ड होती है। तो जैसे कि आपने देखा मेरी वीडियो 20 सेकंड आगे फॉरवर्ड हो रही है। तो इस प्रकार हम दोस्तों अपनी वीडियो को फॉरवर्ड करने के लिए अपनी सेटिंग में जाके सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल वाले बटन यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद जस्ट बेल आइकन पे आएँ और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले प्राप्त हो।